हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? ये फिजिक्स का जो चैप्टर चल रहा था हम लोगों का, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, उसका लास्ट लेक्चर है और इसको आज चैप्टर फिनिश करना है हम लोगों को। तो बिल्कुल देख लो कि इस लेक्चर में क्या क्या है। तीन चार पॉइंट्स हैं बस, और कुछ नहीं है, फिनिश होने वाला है। बट वो तीनों पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साइक्लोट्रॉन जो आपको ये चैप्टर, ये इस चैप्टर का ये टॉपिक दिख रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक है और ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली आता ही है, तो इसको आप इग्नोर मत करें, एकदम अच्छे से रट्टा मार लें, है ना। साइक्लोट्रॉन होता क्या है, एक तरह की डिवाइस होती है जो आपको यहाँ दिख रही है। इसमें दो डी शेप करके ऐसे डीज बने होते हैं, इसलिए इनका नाम डीज होता है। और ये पूरे एकदम हाफ होलो सिलेंडर जैसे होते हैं और एक दूसरे के अपोजिट रखे होते हैं। इसमें मैग्नेटिक फील्ड का जनरेशन, मतलब थोड़ा इस मैग्नेटिक फील्ड दिखाई जाती है, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो लगाई जाती है किस पे, मूविंग चार्ज पे, ठीक है। तो वो मूविंग चार्ज की स्पीड थोड़ी बढ़ती है, ठीक है, मूविंग की जो चार्ज की स्पीड होती है वो बढ़ती है, तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है। मतलब कि it is a device use to accelerate the charge particle like proton, neutron, alpha particles, इन सबको एक्सेलरेट करने के लिए इस डिवाइस का यूज किया जाता है, ठीक। और ये बहुत हाई एनर्जी जो है देता है। तो it was invented by Lorentz, ये चीज़ ध्यान रखें, लॉरेंस ने इसका इन्वेंशन किया था। और इसका प्रिंसिपल यही होता है कि charge particle can be accelerate to very high energies by making its pass through a moderate electric field number of times. तो बस ये समझ लें, है ना, कि ये इसका सिस्टम क्या है, और थोड़ा बहुत इसके स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लें, स्ट्रक्चर देख लें, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में, तो इनके प्रिंसिपल वगैरह सीधे आ जाते हैं। तो ये आप देख रहे हो कि ये दो डीज़ बने हुए हैं, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड यहाँ फैली हुई है। तो अब कोई चार्ज पार्टिकल है वो सर्कुलर मोशन में मूव करता है, एक चीज़ ये ध्यान रखें। तो उस एक्सेलरेट पार्टिकल को और ज़्यादा स्पीड देने के लिए हम लोग जो है इस डिवाइस का यूज़ करते हैं, और ये जो साइक्लोट्रॉन होता है, क्लियर है। तो बिल्कुल अच्छे से आप देख लें और समझ लें साइक्लोट्रॉन होता क्या है। थ्योरी देखते हैं क्या करता है, इसके अंदर क्या होता है, क्या फ़र्क पड़ता है। तो देखो, जो मैग्नेटिक फोर्स होता है उस चार्ज पे, वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर होता है, ठीक है। तो फोर्स हमेशा इक्वल होंगे, तो दोनों इक्वल होंगे तभी सर्कुलर मोशन करेगा। यानी कि मैग्नेटिक फोर्स जो होना चाहिए, जब कभी भी जैसे कि ये सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो इसका ये सेंटर से एक फोर्स बाहर की तरफ और बाहर से एक फोर्स सेंटर की तरफ, और ये दोनों ही फोर्स इक्वल होने चाहिए, ठीक है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो अंदर की तरफ वर्क करता है, ठीक है, ये सेंट्रीपिटल फोर्स हो गया, और बाहर की तरफ जो इक्वल जो वर्क कर रहा है वो मैग्नेटिक फोर्स होता है। तो दोनों ही फोर्स यहाँ पे वर्क कर रहे हैं, इसीलिए सर्कुलर मोशन में मूव करता है। तो दोनों को फोर्स को मैग्नेटिक फोर्स कौन सा लगता है, लॉरेंज फोर्स लगेगा, तो वो क्या हो जाएगा, क्यू बी बी साइन 90। और देखो परपेंडिकुलरली हमें जो मैग्नेटिक फोर्स होता है उसको हमें परपेंडिकुलरली उस पर जो है ड्रॉ करना होता है, या परपेंडिकुलरली होना चाहिए, ठीक है, इसीलिए साइन 90 डिग्री लिया गया है। और सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला होता है half M B, sorry M B square होता है।
तो यहाँ से आप देखोगे कि जो आर की वैल्यू आने वाली है वही आएगी। क्लियर है, ये बात देख लें, बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। तो ये हो रही है, इसकी थ्योरी है, उसके अंदर ये चीज़ें चल रही हैं। तो पीरियड ऑफ रिवोल्यूशन देखोगे जो कि होता है T equals to two pi R by frequency, ठीक। तो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आपका आर का वैल्यू रख दिया जाएगा, ये जो आप दिख रहा है आपको ये चीज़ हाँ साफ साफ देख रहे हैं, और इससे इससे ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये बेसिकली फार्मूला बचेगा। ओके, तो कुछ भी नहीं था, बिल्कुल सिंपल सा था। तो यहाँ से निकल आई। अब फ्रीक्वेंसी फाइनली क्या होती है, फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवोल्यूशन जो होती है वो टाइम पीरियड का इन्वर्स होती है, तो उसका उल्टा कर दो, आंसर आ जाएगा। तो ये चीज़ें हैं साइक्लोट्रॉन की फ्रीक्वेंसी, ये सारी बातें समझ में आ गई। साइक्लोट्रॉन एक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, तो आपको यहाँ पे सीरियस होने की ज़रूरत है, ठीक है। स्टार मैं बार बार लगा रहा हूँ, मीन्स ये बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर अगला टॉपिक आ रहा है कि जैसे कि मान लेते हैं कि दो कंडक्टर हमारे पास हैं, स्ट्रेट वायर हैं, और इसमें करंट दोनों में पैरेलल फ्लो कर रही है। एक केस तो ये हो सकता है, तो इन दोनों के बीच में एक फोर्स लग रहा होगा, वो कौन सा फोर्स होगा। ऐसे ही अगर मान लेते हैं कि एक में करंट ऊपर की तरफ जा रही है, एक करंट में नीचे, एक में नीचे की तरफ आ रही है, तो इसमें कौन सा फोर्स लगेगा। तो ये दोनों चीज़ें हमें अच्छे से समझनी है, वो फोर्स निकालना है, दो केसेस बनेंगे। तो जो साइंटिस्ट थे हमारे एम्पियर, ठीक है, एम्पियर ने क्या किया 1820 में, ठीक है, 1820 में उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया, जो ये आपको यहाँ फिगर दिख रहा होगा, ये फिगर, उसमें इन्होंने देखा कि दो पैरेलल वायर लिए जो आपको दिख रहे हैं, और दोनों में अप जो है सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रही थी। मतलब ऊपर वाला जो इन्होंने टर्मिनल था वो नीचे अटैच किया नेगेटिव से, और नीचे वाला टर्मिनल को अटैच किया इन्होंने पॉजिटिव से, ठीक। फिर इसमें इन्होंने देखा कि थोड़ी समय बाद ये दोनों एक दूसरे के क्लोज आ रहे थे, दोनों वायर एक दूसरे के क्लोज आ रहे थे, मतलब इनमें अट्रैक्शन हो रहा था। अट्रैक्शन मतलब कि अगर यानी कि सेम डायरेक्शन में, यानी कि सेम डायरेक्शन में करंट फ्लो करेगी, पैरेलल करंट होगी, तो उसमें क्या होगा, अट्रैक्शन होगा। दोबारा उन्होंने चेक किया तो अपोजिट डायरेक्शन में उन्होंने करंट फ्लो कराया, तो देखा एक दूसरे को रिपल कर रहे थे, दूर भाग रहे थे। मीन्स जब दोनों में, दोनों वायर में अपोजिट डायरेक्शन में करंट होगी, यानी एंटी पैरेलल होगी, तो वहाँ पे रिपल्सन होगा, एक दूसरे को रिपल करेंगे। तो ये दोनों केस अराइज किए एम्पियर ने और यहाँ पे निकाला। इसका फार्मूला भी अलग अलग कैटेगरी में बना, ये फार्मूला आप देख सकते हो। ये फार्मूला एक्चुअली यही था दोनों ही केस में, बस ये क्या था कि रिपल्सिव फोर्स बन जा रहा था और अट्रैक्टिव फोर्स बन जा रहा था। बिल्कुल ध्यान रखें कि दोनों ही केस में पैरेलल और एंटी पैरेलल के केस में क्या हो सकता है, ठीक। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिकली दोनों स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं कि ये पहला वाला केस आपको दिख रहा है पैरेलल है, देखो इसमें दोनों में करंट एक ही डायरेक्शन में जा रही है, तो ये पैरेलल है, तो इन दोनों में अट्रैक्शन हो रहा होगा, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे होंगे। वहीं अपोजिट डायरेक्शन में करंट होने की वजह से इधर है करंट, एक करंट नीचे की तरफ जा रही है, एक दूसरे को रिपल कर रहे होंगे।
ठीक है। तो ये दोनों केस आप देख सकते हो, यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है parallel current attract, anti parallel currents repel, ठीक। अब इनके फार्मूले, फार्मूले हम लोग प्रूव करेंगे, इनका जो फार्मूला है, ठीक है। तो बेसिकली समझ लेते हैं इसको, प्रूव करते हैं। तो हम लोग प्रूव करने जा रहे हैं, पहले ये सेम फोर्स होते हैं, ठीक है, चाहे वो रिपल्सिव हो चाहे अट्रैक्टिव हो, बट हम लोग प्रूव कर लेते हैं पैरेलल वाले केस के लिए, ठीक है, कि पैरेलल करंट अगर हो, दो वायर हमारे पास हो, वायर वन और वायर टू, और एक में करंट I one flow कर रही हो, एक में करंट आई टू फ्लो कर रही हो, दोनों की डिस्टेंस जो हो, दोनों चार, दोनों वायर के जो सेपरेशन हो वो क्या हो, अगर आर हो, ठीक है। तो, तो देखिए सबसे पहला काम यह है कि जिससे निकालोगे, चाहे हम इस वायर पे निकालें चाहे इस वायर पे निकालें, ठीक है, तो इस वायर से निकालेंगे तो इस वायर से जो फोर्स होगा वो, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड होगी, इस पर कुछ मैग्नेटिक फील्ड फैली होगी सेकंड वायर पे। अगर हम इस वाले से निकालेंगे तो इस वायर से इस पर कुछ मैग्नेटिक फील्ड फैली होगी, है ना। तो सिमिलरली हम पहले से निकालते हैं, देखिए इस पर जो मैग्नेटिक फील्ड फैली होगी वो उस पर मैग्नेटिक फील्ड फैली होगी सेकंड वाले पे, ठीक, तो वो सर्कुलर वे में हम निकाल लेते हैं। तो ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड, इस पर फैला हुआ है और डिस्टेंस आर है। अब आप देखोगे कि ये चीज़ यहाँ से जो मैग्नेटिक फील्ड निकल के आ रही है वो क्या निकल के आएगी, इससे पहले वाले से बी वन उस पर सेकंड पे निकल के आएगी, तो वो बी वन जो निकल के आया वो आया आपका क्या होता है फार्मूला, सर्कुलर म्यू नॉट, आपने सर्कुलर पढ़ रखा है, जो कि क्या होता है B one equals to mu naught, अब आई से पहले वाले से तो I one लिखेंगे और लिखेंगे टू पाई आर, ठीक, या हमने टू पाई ए पढ़ा था, जो भी हो, तो यही हमने पढ़ा है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड उस पर लग रही है और परपेंडिकुलरली लग रही है सेकंड वायर पे, फर्स्ट वायर की वजह से सेकंड वायर पे परपेंडिकुलर लग रही है, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड, ओके। और करंट जा रही है ऊपर, तो करंट ऊपर जा रही है तो इस पर फोर्स कितना लगेगा, फोर्स किस डायरेक्शन में लगेगा, वो परपेंडिकुलर लगेगा, और कौन सा फोर्स लगेगा, वो फोर्स कौन सा होता था, लॉरेंज फोर्स, है ना, याद होगा। तो अगर लॉरेंज फोर्स याद होगा तो आपको आसानी होगी, जो कि क्या होता था वो एफ टू यानी जो फोर्स लग रहा होगा वो इसी वही करंट उसमें इन्वॉल्व है जो, है ना, तो करंट कौन सा इन्वॉल्व है, आई टू, तो होता था I V L sine theta, है ना, तो आई टू और ये होगा B one L sine theta, मतलब कितना, सब नाइन्टी डिग्री पे होंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है सब कुछ परपेंडिकुलरली होते हैं, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे एफ टू इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, अगर आप देखेंगे तो आई टू आपका ऐसे ही रहेगा, बी वन आपका यहाँ ऊपर निकल के आया है, बी वन की वैल्यू पुट कर देंगे आप, तो ये आ जाएगा mu naught I one by two pi R, L हमारा ये हो गया, इंटू वन हो गई साइन नाइन्टी की वैल्यू। तो फाइनली आप यहाँ तक नोट कर लें, फार्मूला जो बन के आया वो आया F two equals to mu naught I one I two L by two pi R, ठीक। अब ये एल चला आएगा इधर क्योंकि फोर्स पर यूनिट लेंथ निकलेगा, ठीक। तो जो फोर्स पर यूनिट लेंथ आपकी आई वो फाइनली कितनी आ गई, ये आ गई F two by L equals to mu naught I one I two by two pi R, ठीक। और यही फोर्स है, यही फोर्स लग रहा है उस पर वायर पे, फर्स्ट वायर से सेकंड वायर पे, ठीक। अब चाहे सेकंड वायर से फर्स्ट वायर पे निकालेंगे तब भी यही फोर्स लगेगा, और ये फोर्स अट्रैक्टिव रिपल्सिव दोनों इक्वल ही होते हैं, ओके। तो आसानी से आप देख सकते हो कि कैसे इस पर मैग्नेटिक फील्ड सर्कुलर लग रहा है, ठीक है। फर्स्ट से सेकंड पे, सेकंड से फर्स्ट पे, जैसे आप निकालना चाहो इस किसी एक वायर को चूज़ करना होगा और वहाँ से निकल के आएगा, ठीक है। तो आपने फार्मूला देख लिया, और यहाँ पे एक बार फिर से देखना चाहें तो आप ये देख सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को ये फार्मूला प्रूव किया गया है, क्लियर है। और ये दोनों ही केस में इक्वल होते हैं, बस यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि जब, जब भी बात होगी, ठीक है, यहाँ पे देखेंगे कि एफ वन जो होगा वो एफ टू का नेगेटिव के इक्वल होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। बस बस यही चीज़ होगा कि फर्स्ट से सेकंड पे आप निकालोगे तो नेगेटिव में आएगा, ओके। तो ये सारी बात हो गई क्लियर हम लोगों को, और कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो ये रहा हमारा किसी भी दो पैरेलल या anti parallel current carrying conductor के फोर्स के बारे में, ठीक है। अब बात आती है, देखिए यहाँ पे, बस ये हमारा थोड़ा सा लास्ट टॉपिक है, यहीं से ख़त्म करेंगे कि टॉर्क जो होता है, जैसे मान लो कि हमने दो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि एक नॉर्थ और साउथ पोल के दो ये मैग्नेट हैं, और एक हमने यहाँ पे क्या किया है, एक कॉयल लिया है ऐसा कुछ। तो इस कॉयल पे एक टॉर्क लगेगा क्योंकि ये घूमना स्टार्ट कर देगा, ठीक। तो टॉर्क आपको पता है, ये चीज़ देखिए, एक फोर्स ऊपर की तरफ एक फोर्स नीचे की तरफ, तो ये थोड़ा घूमना स्टार्ट करता है सर्कुलर टाइप का। तो ऐसे केसेस में जो टॉर्क लगता है वो क्या होता है, फोर्स परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो ये है, और यहाँ से निकालेंगे आप परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो बिल्कुल ए साइन थीटा निकल के आएगा। ये आपने पढ़ रखा है, ठीक है, आपने पढ़ा होगा कि जब टॉर्क वहाँ पढ़ते थे फर्स्ट चैप्टर में, वही वाला टॉर्क यहाँ है, बस यहाँ पे जो है मैग्नेटिक टॉर्क है ना। तो ये हो जाता है आपका perpendicular distance A sine A theta, और फोर्स आपका आई बी ए है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, दोनों मल्टीप्लाई होके आ जाएगा ये टॉर्क, ठीक। अब ये टॉर्क आ गया। अब यहाँ से आप देखोगे कि रेक्टेंगुलर लूप जो है, जिसमें अगर एन टर्म हो, मतलब बहुत सारे उसमें ऐसे करके टर्न्स बने हों, बहुत सारे टर्न्स हों यानी कॉयल हों, तो वो मल्टीप्लाई हो जाता है, ठीक। तो ये फार्मूला बन के आता है फाइनली ये, और उनको हम लिख सकते हैं वेक्टर फॉर्म में, वेक्टोरियल फॉर्म में लिख सकते हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान देने लायक है बस। तो इसमें अब ज़्यादा डिटेल में मैं नहीं बताने वाला हूँ, बाकी हम देखेंगे अपने हिसाब से जो हमको अब चीज़ें लगेंगी खास, उसको हम रिवीजन में अपने अच्छे से फिर से रिवीजन में डिटेल में ले लिया जाएगा। बस अब खास चीज़ें इस चैप्टर में फिनिश हो चुकी हैं और इस चैप्टर में कुछ नहीं है, आप थोड़ा सा रिवीजन कर लें और इसका मैं बेसिकली आप लोगों का एक टेस्ट ले लूँगा और ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ओके। और फिर हम लोग कुछ नया पढ़ेंगे फिजिक्स में और जो है नया टॉपिक्स में जाएंगे। ये हम चैप्टर टॉपिक जो ये चल रहा है हम लोगों का, मैग्नेटिज्म हुआ, इलेक्ट्रोस्टैटिक हुआ। इलेक्ट्रोस्टैटिक तो लगभग फिनिश हो गया था, मैग्नेटिज्म चल रहा था, तो मैग्नेटिज्म को मैं यहीं रोकूंगा। अब मैं मॉडर्न फिजिक्स की शुरुआत करने वाला हूँ। मॉडर्न फिजिक्स में छोटे छोटे चैप्टर हैं, एक एक दो दो लेक्चर में उनको फिनिश करना है, ओके।
चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। छोटा लेक्चर था ये, आप बैठ कर।